हेलो स्टुडेंट, वेलकम अंस अगेन, बच्चो इस वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज 9-1 का जो 5th नमबर का क्वेस्चन है इसे सॉल्व करेंगे यहां पर हमको सील का रूपी दिया हुआ था यह बागि स्थेंस हमको दिया हुआ है और प्रेट्रोल का लीटर दिया हुआ है वागी सॉल्व जोगा सेम होगा, जैसे हम पर हमें भी ह्यां पर लगाऊ है और इसली हो जाएगा पहले मैं वह question read करके समझाता हूँ, हमसे ये बोला जा रहा है न, कि एक car है, वो क्या कर रहा है, 42 liter petrol जब हम उसमें डला रहे हैं, तो वो 357 km travel कर रहा है, यानि इतना distance वो cover कर रहा है, तो हमसे अब ये पुछा जा रहा है, कि अगर हम उसमें 12 liter petrol डला है, क्योंकि पेट्रोल मं रहा था, तो 12 liter में कितना distance cover कर रहा है, ये पूछ रहा है, तो सबसे simple तरीका क्या है, 42 liter का दिया हुआ है, हम 1 liter का निकालेंगे, कि 1 liter में वो कितना distance cover करेगा, और जब 1 का पता चल जाएगा, तो उसमें हम लोग 12 का multiply करके 12 का निकालेंगे, आज ये मैं आपको कॉपी में सम कितना distance cover कर रहा है, 357 kilometer कर रहा है, तो same statement उतार देना, मैं dash कर देता हूँ, और लिख देना कि 1 liter petrol में वो कितना distance cover करेगा, अगर 42 liter में इतना कर रहा है, तो जाहिर सी बात है, 1 liter में कम करेगा, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, 357 को divide देंगे 42 से, ये 42 धरा करके divide में हो जा करना है, तो simple सा इसको देखो trick है, ये 42 liter में इतना चल रहता है, मैंकि basic common sense अलज होता है, वो चीज़ है, तो 1 liter में जाहिर सी बात है, कम चलेगा, तो जब कम चलेगा, तब हम लोग क्या करेंगे, divide ही करेंगे, और दूसरा चीज़ आप बच्पन से अभी पढ़ते आ रहे हो 25 से 5 का multiply थोड़ी करते हैं, 5 को divide करते हैं, तो ये कौन मैं कि क्या बोल साथ, तो common sense जो चीज़ें होती है, ये इसमें आपको confusing चीज़ नहीं है, कब multiply करना है, कब divide करना है, इसको अपने दिमाग सी समझ सकते हो, 42 liter में इतना चल रहा है, तो 1 liter में कम चलेगा, इसलिए हम लो पेटरोल में, तो same statement लिखना, ये statement बार पर मत बदलना, और यहाँ पर 1 liter के जगा में 12 liter पेटरोल कर देना, 12 liter पेटरोल में कितना चलेगा, ये जानने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अब इसका 12 से multiply करेंगे, यानि 1 का हमको पता है, 357 divided by 42 है, तो इसका multiply कर दो 12 से, ये हो जगा हमारा 12 liter का, 1 का पता रहता है, और ज़्यादा का निकालना रहता है, तब हमनों multiply करते हैं, ज़्यादा का पता रहता है, 1 का निकालना रहता है, तब हमनों divide करते हैं, common सी सीजे है, इनको दिमाग में fit कर लो, बस इसको solve करना है, तो solve कर लेते हैं, तो थो थो जगा नह है तो मैं roughly side में बना लेता हूं आप भी इसी तरीकिस कर लेना लेकिन यहां पर पेज में जो हम अगर मालों fair में एक्जाम में बना रहे होगे ना तो पीछे वाले page में करना रफ side में करना यह हो जाएगा नीचे में 42 दोनों हमारे 6 से cut हो रहे हैं मेरे तो मैं 6 से उड़ा देता हूं इसको 6 2 जा 12 हो गया 6 7 जा हमारा 42 हो गया अब यह और यह 7 से दिख रहा मुझे cut होते हुए 7 से कर देता हूं 7 मज़ा 7 75 जा 35 हो गया और फिर से 7 मज़ा 7 हो गया तो denominator साफ हो गया 1 आ गया तो लिखने के जूरत सब्सक्राइब कितना सींपल सा कोईस्टन है पर सब्सक्राइब को इसी तरीके से सिंपल में समझा दूंगा थैंक्यों फॉर वाचिंग